राजरस्थान के बाड़मेर का गाउं मिया का बाड़ा अब equals नगर हो गया है अजमेर जिले की कीशनगाड के सलेमाबाद का नाम अब शिरी Tीर्थ कर दिया गया है जी हाँ, राजस्थान के बदलते नाम वाले गाउं की फैहरिस्थ अभी और लंबी है, क्योंकि वसुंद्रा राज में पूरे पंद्रा गाउं का पुराना नाम गुम होने वाला है राजस्थान के सरहदी जिले बाड मेर में नया बोर्ड लगा है महेशनगर, जी हाँ, कुछ दिन पहले तक यहां मिया का बाड़ा नाम का बोर्ड लगा होता था, जो बदल कर महेशनगर हो गया है स्थान या लोगों की मांग के बाद राजस्थान सरकार की राजस विभाग की सिफारिश पर केंद्र सरकार ने करीब 15 गाउं के नाम बदलने को मंजूरी दे दी है, जिसमें मिया का बाड़ा भी शामिल है गाईं के लोगوں का कहना है कि मिया का बड़ा नाम से मुसलिम बहुल गाउं का एहसास होता था जबकि गाउं में तीन घर ही मुसलिम है इसलिए लोगों ने इसे महेश्ष निगर करने की मांग की जो म्गलकाल से पहले इस गाउं का नाम था मिया का बाड़ा की तरस पर अजमीर दिले की किशंगड की सलिमाबाद का नाम बदल कर श्री निमबार्ग तीर्थ कर दिया गया है जुन जुनू के दो इसमाइल पुर में एक का नाम पिचनवा खुर्द और दूसरे का नाम कौशन नगर या ईश्वर नगर रखे जाने की मांग हो रही है चित तौलगर जिले की भदेसर तहसील मंडफिया गाओं का नाम सामलिया जी करने की मांग हो रही है इसके अलावा कई गाओं के नाम बदलने की तैयारी हो रही है नया नामकरण बीजेपी की वसंद्रा सरकार में हो रहा है लेहाजा सियासत भला पीछे कैसे रही की कॉंग्रेस कारूप है कि चुनाम नजदीक आते ही बीजेपी सरकार ने धुरुवी करन का खेल शुरू कर दिया है यह नाम बदल कर सियासत करना इनकी प्रवर्ती रही है योजनाओं का नाम मद्दा है जसे राजी गानी सिवा के इंद को टल सिवा केंद किया अभी जो शेहरों के आगाओं के नाम बदलने की प्रक्रिया शुरू करें उसका मूल कारण है कि यह जो गोर इशू से जान डावर्ट करना चाहते है जन्दाने इनको विकास उनिश्यत करने के जनादेश जिया था ना कि यह नाम करन बदल करके और ओची सियासत करने के लिए मुगल सराय स्टेशन का नाम बदलने के बाद विपक्ष के तीखे तेवर जिलने वाली भारतिय जनता पार्टी अब इस नए नाम परिवर्तन को लेकर क्या स्टेंड रखती है